किसी वेबसाइट पर Google reCAPTCHA को कैसे सेट करें या इंस्टॉल करें? जिस कारण आपको Google reCAPTCHA का इस्तेमाल करना चाहिए, वो बॉट्स की वजह से है। एक बीओटी एक कंप्यूटर प्रोग्राम है। लोग एक वेबसाइट में तोड़ने के लिए बॉट का उपयोग करते हैं। लोग आपकी वेबसाइट को देखने के लिए बॉट का उपयोग करते हैं, जैसे कि इसे लाखों आगंतुक प्राप्त हुए, जिन्हें स्पैम कहा जाता है। स्पैम एक वेबसाइट को धीमा कर सकता है और यहाँ तक कि किसी वेबसाइट को काम करने से रोक सकता है। एक बॉट एक वेबसाइट पर लाखों लोगों को रजिस्टर या लॉगिन कर सकता है, और जो लोग असली लोग नहीं हैं। इसके अलावा एक बॉट भी एक वेबसाइट पर बुरी टिप्पणी डाल सकते हैं। एक व्यक्ति अपने उत्पाद या सेवा की खराब समीक्षा लिखने के लिए एक बॉट का उपयोग कर सकता है और मिनटों में लाखों वेबसाइटों पर इस खराब समीक्षा को रखने के लिए एक बीओटी का उपयोग कर सकता है। हालांकि सभी बॉट खराब नहीं हैं। Google और अन्य वेबसाइट सेवाएं आपकी वेबसाइट की निगरानी करने के लिए बॉट का उपयोग करती हैं और आपकी वेबसाइट के लिए उपयोग किए जाने वाले सॉफ्टवेयर या प्लगइन्स के साथ संवाद करती हैं। reCAPTCHA एक वेबसाइट को यह जानने की अनुमति देता है कि वेबसाइट पर आने वाला व्यक्ति वास्तविक व्यक्ति है या नहीं। इस प्रकार reCAPTCHA बॉट को रोकने में मदद करता है। तीन तरह के reCAPTCHA होते हैं: reCAPTCHA v2, reCAPTCHA v3 और reCAPTCHA enterprise. reCAPTCHA v2 अब बहुत उपयोगी नहीं है, क्योंकि अब मुफ्त कंप्यूटर प्रोग्राम हैं जो reCAPTCHA v2 को बाईपास कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप इस वेबसाइट पर जाते हैं और एक छोटा सा शुल्क देते हैं, तो आप 1000 से अधिक reCAPTCHA v2 को बाईपास करने में सक्षम होंगे। reCAPTCHA एंटरप्राइज महान है, लेकिन आपको इसका उपयोग करने के लिए कुछ कोडिंग या प्रोग्रामिंग जाननी होगी। कोडिंग द्वारा औसत व्यक्ति का क्या मतलब है कि तुलना में कोडिंग से उनका क्या मतलब है, दो अलग अलग चीज़ें हैं। इसलिए यदि आप Google reCAPTCHA का उपयोग करना चाहते हैं तो Google reCAPTCHA v3 का उपयोग करना सबसे अच्छा है। वर्डप्रेस में कोई जगह नहीं है जो आपको अपनी वेबसाइट पर Google reCAPTCHA चलाने की अनुमति देगी। Google reCAPTCHA का उपयोग करने के लिए आपको एक प्लगइन स्थापित करना होगा, जैसे कि एक पेज बिल्डर प्लगइन, एक ई कॉमर्स प्लगइन, एक सदस्यता प्लगइन या एक लॉगिन और पंजीकरण प्लगइन। इसके अलावा, जब तक आप एक डेवलपर या प्रोग्रामर नहीं हैं, Google reCAPTCHA स्थापित करने के लिए आपको Google reCAPTCHA वेबसाइट का उपयोग करना होगा। आप reCAPTCHA v3 स्थापित करने के लिए Google कार्यक्षेत्र का उपयोग नहीं कर सकते। आप reCAPTCHA v3 स्थापित करने के लिए Google क्लाउड प्लेटफॉर्म का उपयोग नहीं कर सकते। इसके अलावा आपको जीमेल की तरह Google अकाउंट की ज़रूरत है। मैं नीचे दिए गए विवरण में Google reCAPTCHA वेबसाइट का लिंक डाल दूंगा। Google reCAPTCHA वेबसाइट को दूसरी भाषा में अनुवाद करने का एक तरीका हो सकता है, लेकिन यह जटिल है। यही कारण है कि मैंने इस पृष्ठ को अंग्रेजी में छोड़ दिया। Google reCAPTCHA स्थापित करने और स्थापित करने के लिए आसान और सीधा है। यहाँ तक कि अंग्रेजी जाने बिना आपको Google reCAPTCHA को स्थापित करने और स्थापित करने में सक्षम होना चाहिए।
इस आइकन को सबसे ऊपर देखें। आइकन जो v3 admin console कहता है। यह वो आइकन है जिसे आप क्लिक करना चाहते हैं। आप अन्य दो माउस पर क्लिक नहीं करना चाहते हैं। इस पृष्ठ पर सुनिश्चित करें कि आप reCAPTCHA v3 icon की जांच करें। सबसे ऊपर, यह किसी भी नाम आपकी तरह दे। जब तक आप बॉक्स लेबल की जांच नहीं करते, तब तक आप एक डोमेन नहीं जोड़ पाएंगे जो reCAPTCHA की सेवा शर्तों को स्वीकार करते हैं, और सबमिट बटन पर क्लिक करें। सबसे नीचे सबमिट बटन पर क्लिक करें। इस भाग में आप अपनी वेबसाइट के लिए जिस डोमेन नाम का उपयोग कर रहे हैं उसे टाइप करें। मैं जानता हूं कि यह डोमेन कहते हैं, लेकिन आप केवल एक समय में एक डोमेन डाल करने की अनुमति दी जाती है। यदि आपके पास एक से अधिक डोमेन है, तो आपको प्रत्येक डोमेन के लिए एक अलग reCAPTCHA v3 स्थापित करना होगा। अब नीचे सबमिट बटन पर क्लिक करें। यह पेज आपको reCAPTCHA v3 keys देता है। एक कुंजी साइट कुंजी है और दूसरी कुंजी गुप्त कुंजी है। प्रत्येक कुंजी को कॉपी करें क्योंकि आपको प्लगइन में इन चाबियों को स्थापित करने की आवश्यकता होगी। अब नीचे सेटिंग्स पर जाएं क्लिक करें। इस पेज पर उस बॉक्स पर क्लिक करें जो कहता है कि इस कुंजी को AMP पृष्ठों के लिए काम करने की अनुमति देता है। आप किसी भी AMP पृष्ठों का उपयोग नहीं कर रहे हैं, लेकिन यदि आप जिस प्लगइन का उपयोग कर रहे हैं वह अपग्रेड करता है और AMP पृष्ठों का उपयोग करना शुरू करता है, तो यह सुनिश्चित करेगा कि reCAPTCHA आपकी वेबसाइट के हर पृष्ठ पर काम करेगा। अब नीचे सेव पर क्लिक करें। यह पृष्ठ आपको बताएगा कि क्या ऐसी घटनाएं या आगंतुक हैं जहां आपकी वेबसाइट पर जाने वाले बॉट हो सकते हैं। अभी इस पृष्ठ पर कोई डेटा नहीं होना चाहिए, लेकिन भविष्य में एक बार जब आप आगंतुकों को प्राप्त करना शुरू कर देंगे तो यह पृष्ठ डेटा से भर जाएगा। हर बार लॉगिन करते समय आप स्वचालित रूप से इस पृष्ठ पर ले जाया जाएगा। यह संख्या मुझे बताता है कि मेरे आगंतुकों का प्रतिशत बॉट हो सकता है। यह हरी रेखा मुझे बताता है कि नीचे किसी भी संख्या पाँच एक बॉट हो सकता है। हालांकि सभी बॉट खराब नहीं हैं। Google खोज इंजन आपके पास किस तरह की वेबसाइट को इंडेक्स करने के लिए बॉट का उपयोग करता है। अच्छे बॉट खराब टिप्पणियां नहीं छोड़ेंगे, अपनी वेबसाइट में सेंध लगाने की कोशिश करेंगे या अपनी वेबसाइट पर लॉगिन करने की कोशिश करेंगे। इस प्रदर्शन के लिए मैंने उपयोगकर्ता पंजीकरण नामक एक प्लगइन स्थापित किया। यह एक प्लगइन मैं यादृच्छिक पर उठाया है। किसी भी प्लगइन के लिए reCAPTCHA स्थापित करने के लिए पहले सेटिंग्स में जाएं और फिर शीर्ष पर टैब लेबल एकीकरण पर क्लिक करें।
अब reCAPTCHA v3 box पर क्लिक करें और प्लगइन में अपने सही स्थानों में चाबियाँ चिपकाएँ। शीर्ष पर कुंजी हमेशा साइट कुंजी होगी और नीचे की कुंजी हमेशा गुप्त कुंजी होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं, reCAPTCHA वेबसाइट पर नहीं दिखा रहा है। इस प्लगइन के लिए जब तक मैं उपयोगकर्ता पंजीकरण पृष्ठ नहीं बनाता, तब तक reCAPTCHA नहीं दिखाएगा। इसके अलावा, यह प्लगइन किसी वेबसाइट के हर पृष्ठ पर काम करने के लिए डिज़ाइन नहीं किया गया है और इसलिए reCAPTCHA वेबसाइट के हर पृष्ठ पर नहीं दिखाएगा। मेरी असली वेबसाइट के लिए मैंने एक उपयोगकर्ता पंजीकरण पृष्ठ बनाया। इस प्रकार आप इस उपयोगकर्ता पंजीकरण पृष्ठ के नीचे reCAPTCHA देख सकते हैं। इसके अलावा आप लॉगिन पेज के नीचे reCAPTCHA देख सकते हैं। इसलिए मेरा पंजीकरण पृष्ठ और लॉगिन पेज सुरक्षित है। हालांकि reCAPTCHA को पूरी वेबसाइट की रक्षा करना सबसे अच्छा है, न कि केवल पंजीकरण पृष्ठ और लॉगिन पेज की। आप कई पेज बिल्डर प्लगइन्स के प्रो वर्जन के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। यह पेज बिल्डर प्लगइन का मुफ्त संस्करण है जिसे एलिमेंटर कहा जाता है, और जैसा कि आप देख सकते हैं, reCAPTCHA कुंजी स्थापित करने के लिए कोई जगह नहीं है। इस प्रकार एलिमेंटर का मुफ्त संस्करण आपको reCAPTCHA का उपयोग करने की अनुमति नहीं देता है। यह पेज बिल्डर प्लगइन का भुगतान या समर्थक संस्करण है जिसे एलिमेंटर कहा जाता है, और जैसा कि आप देख सकते हैं, reCAPTCHA कुंजी स्थापित करने के लिए स्थान है। जैसा कि आपने पहले देखा, reCAPTCHA स्थापित है और यह पंजीकरण पृष्ठ और लॉगिन पृष्ठ पर काम कर रहा है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, reCAPTCHA पूरी वेबसाइट के लिए नहीं दिखा रहा है। इसलिए यह मेरी पूरी वेबसाइट के हर पृष्ठ पर काम नहीं कर रहा है। एलिमेंटर के लिए अपडेट स्थापित करने के बाद reCAPTCHA ने पूरी वेबसाइट के लिए काम करना बंद कर दिया। अब यह केवल लॉगिन पेज के लिए काम करता है। reCAPTCHA को पूरी वेबसाइट के लिए काम करने के लिए मुझे उन्नत noCaptcha और अदृश्य CAPTCHA नामक एक प्लगइन स्थापित करना पड़ा। मैं कैसे स्थापित करने और एक प्लगइन को सक्रिय करने के बारे में विस्तार में नहीं जाना होगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम पहले से ही पता है कि कैसे। मैं सिर्फ स्थापित करने और इस प्लगइन को सक्रिय करने जा रहा हूं। प्लगइन पेज पर वापस ले जाने के बाद सेटिंग्स पर क्लिक करें। मैंने reCAPTCHA कुंजी और चयनित v3 स्थापित किया है। यह प्लगइन आपको लॉगिन पेज, पंजीकरण पृष्ठों, चेकआउट पृष्ठों और फोरम पेजों पर पुनर्कैप्चा स्थापित करने की अनुमति देता है। चूंकि मेरे पास इन कार्यों के लिए अन्य प्लगइन हैं और वे reCAPTCHA का उपयोग कर रहे हैं, इसलिए मैं इन कार्यों के लिए इस प्लगइन का उपयोग नहीं करना चाहता। एक ही फंक्शन करने वाले एक से अधिक प्लगइन होने से आपकी वेबसाइट गड़बड़ हो जाएगी और आपकी वेबसाइट को सही ढंग से काम करने से रोक सकता है।
कभी भी एक से अधिक प्लगइन एक ही काम या कार्य नहीं करते हैं। यह आपकी वेबसाइट को गड़बड़ कर देगा, इसलिए ऐसा न करें। अब reCAPTCHA मेरी असली वेबसाइट के हर पृष्ठ पर दिखा रहा है। इस प्रकार अब मेरी पूरी वेबसाइट सुरक्षित है। मेरी प्रदर्शन वेबसाइट के लिए, चूंकि मैं पेज बिल्डर प्लगइन के भुगतान या समर्थक संस्करण का उपयोग नहीं कर रहा हूं, जैसा कि आप देख सकते हैं, reCAPTCHA काम नहीं कर रहा है।
कृपया सदस्यता लें, क्लिक करें। धन्यवाद।